तो आप लोगा फिर से बहुत बहुत सागता इतनी बारिक से मैं आपको सिखाउगा इतनी अच्छी तरीके से सिखाउगा कि 100% समझ में आ जाए यानि कि बिल्कुल सरल तरीके से बिल्कुल जीरो की जैसे आप जीरो से बजाने बाले हैं आपको कुछ बजाना ही नहीं आता है कपी प्रयास करके बजा चुके हैं तो इस चीज को मैं आपको बहुत बारिकी से सिखाऊँगा इस बजन को बहुत अच्छी तरीके से आपको बताऊँगा इसमें मैं मतलब मैं के लिए जो बात कहता हूँ से देखिए इस वीडियो को अगर आपको विश्वास नहीं है अगर आपने वीडियो खोला आए तो प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा अगर समझ में नहीं तुम यह कहना की आप कुछ नहीं कर पाते हैं क्योंकि मैं इतनी वारिकी से समझाँगा गींगोरर्ण इतना आपको साइध आपके इसी के पास किसी गुरू के पास तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पिलिज करतीजेगा प्यारा से लाइक जरूर करतीजेगा और नीचे हमें कमेंट करके जरूर बताना कि यह वीडियो कैसा लगा आपको तुछी सार्थ से हम आपको इस चीज को बताएंगे ठीक है क्लासल में आं बता रहांगे आपको जाइए यह चीज है ठीक है तो पहले हम इस थाई सीखेंगे उसके बाद में बहुत बारी किसे अंत्रा सीखेंगा बस वीडियो को पूरा देखिए अगर पूरा नहीं देखेंगे तो समझ में नहीं आएगा पूरा सुरू से लेकर अंत्र तक देखिएगा इसकी बिल्कुल मत इस पर किस पर कितना कभी राम बन के के यहाँ पर आपका आएगा ठीक है कभी राम बन के तो कि इस वाली बटन पर आजाएगा कभी राम बन के देखो दोनों चीज़ देखो यह चीज़ देखो पहले इस पर दोनों पर कभी कभी पहले कभी राम बन के कभी स्याम बन कभी राम बन के कभी स्याम बन के इस पर थोड़ा सल देना पड़ेगा आप उस अलका सटल देखो पहले कभी राम बन के किलियर फिर कभी राम बन के कभी स्याम बन के फिर स्याम इस पर स्याम इसे मना इथिरादानार नहींλοं स्याम बन के ठीक है स्याम बन के स्याम बन के स्याम बन के ठीक है पहले कभी राम बन के कभी स्याम बन के फिर चले फिर चले चले इस पर दोनों पर चले आना ठीक है चले आना चले आना ठीक है कभी राम बन के कभी स्याम बन के इतना के लिए रोगा था ना फिर चले आना चले आना चले आना साहँ पहले रे सारे रे सारे चले आना प्रभूजी चले ठीक है प्रभूजी चले प्रभूजी चले ने सारे गां प्रभूजी चले ठीक है साइब स lug1 गैए давай अब प्रहूची चले आणनाRe ally yn कारे साइब किलियर हो गयाना,100% किलिए हो गया होगा ठीक है, अब इसी चीज को आप यही नोटेशन लेकर आपकी से पिले कर सकते हैं जिस सेail से करना चाहे जैसे अगर आप यहान से बहुत जाए तो यहान से वही नोट से लगेंगे किलियर हो गया ना 100% किलियर आपका बहुत बारी की तरीके से ये चीज को आपने कर लिया होगा अब बात करते हैं आंतरा की और ध्यान देते हैं थोड़ा आंतरा की और आंके और थोड़ी देर खुली रखिएगा आप बहुत बारी की से मतलब बहुत आंके खुली का मतलब स् यह चीज़ है आंतरा देख लीजिए बहुत सिंपल है आंतरा में कुछ आपको ज्यादा बजाना नहीं है बस ध्यान सोज तोड़ा देखना है तुम राम तुम राम रूप तुम राम रूप पादा पामगारे तुम राम रूप मे आना पादा पामगारे तुम राम रूप मे आना अब मतलब इतनी नोटसन पर आप सब का नाम लीजिए पूरा बरिन काई अंतरा जोई मदर की सभी सिसे लेगी तुम क्रेश्न रूप मे आना तुम बिसन रूप मे आना मतलब जितने भी रूप हैं आप कह सकते हैं असानी से तुम राम या तुम क्रेश्न रूप मे आना पाधा पामा गारे गारे सा पाधा पामा गारे गारे सा बस पाधा पामा गारे सा बस पाधा पामा गारे अब फिर गारे सा गाधोनों यूजोंगे बस कुछ है ने फिर हमारा नोटसन वही चालू हो जाएगा सीता साथ लएके यानि कभी राम बनके कभी राम स्याम बनके बस वही चलेगा सीता साथ लएके धन उस हाथ लएके चले आना प्रभू जी चले आना बस तो यही चीज है तो उम्मीद कर रहा हूँ आप वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा अच्छा लगाए तो लाइक सब्सक्राइब सेर करना ना बोलें बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो वाच करने के लिए